हिमाचल प्रदेश की राजनीति में कांग्रेस में वीरभद्र सिंह की बात करें या भाजपा से प्रेम कुमार धूमल की, दोनों ही नेता राजनीतिक टक्कर में हमेशा एक दूसरे के आमने सामने रहे हैं। आज हम उस राजनीतिक मसले को लेकर नहीं, बल्कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के बढ़ते राजनीतिक कदमों की चर्चा आपके साथ करेंगे। राजनीति में हमेशा ही संभावनाओं के दरवाजे खुले रहते हैं और कोई भी संभावना राजनीति में किसी भी नेता के लिए कभी भी पैदा हो सकती है। हिमाचल प्रदेश में भी अगर हम भाजपा के इतिहास की बात करें या मौजूदा परिदृश्य की बात की जाए तो यहाँ पर भी हमेशा संभावनाओं को लेकर चर्चा रही है। पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार जहाँ 1972 में खैरा से विधायक बने तो उसके बाद वे लगातार सुलह से चुनाव जीते और हारे भी, लेकिन सुलह उनका दूसरा विधानसभा क्षेत्र रहा और खैरा विधानसभा क्षेत्र का अस्तित्व धीरे-धीरे खत्म हो चुका था। उसी तरह अगर हम पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल की बात करें तो उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन मतलब उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2017 तक, जैसा कि उनका भी कहना है कि कभी अपने लिए टिकट नहीं मांगा और जहां से भी पार्टी ने उन्हें टिकट दिया उन्होंने हमेशा उसी तरह से चुनाव लड़ा। यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल ने अपने जीवन का पहला राजनीतिक चुनाव बमसन विधानसभा क्षेत्र से लड़ा और उसके बाद धूमल ने हमीरपुर विधानसभा की तरफ रुख किया, जैसा कि उन्हें पार्टी ने आदेश किया था, और 2017 में उन्होंने सुजानपुर विधानसभा की तरफ रुख किया और वहां से भी चुनाव लड़ा। इस तरह से देखा जाए तो तीन विधानसभा क्षेत्रों से अलग-अलग रूप में पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल ने चुनाव लड़कर अपने राजनीतिक कद का एहसास न सिर्फ वीरभद्र सिंह को करवाया बल्कि कांग्रेस पार्टी के साथ-साथ भाजपा को भी हिमाचल प्रदेश में करवाया और राष्ट्रीय स्तर पर भी इसका एहसास उन्होंने करवाया। मौजूदा स्थिति में हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी से कोई भी पूर्व मुख्यमंत्री नहीं है। वीरभद्र सिंह के निधन के बाद अब जो भी नया मुख्यमंत्री पार्टी से कभी बनेगा वही पार्टी को आगे लेकर जाएगा। वहीं अगर हम भाजपा की बात करें तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर भी अब एक लोकप्रिय नेता हिमाचल प्रदेश के हैं और वीरभद्र सिंह पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल के बाद हिमाचल प्रदेश में इस बात की भी चर्चा होने लगी है कि क्या जयराम ठाकुर भी इन बड़े नेताओं की तरह अपने विधानसभा क्षेत्र को बदलकर दूसरी जगह चुनाव लड़ने का रिस्क ले सकते हैं या फिर नहीं। ये सवाल इसीलिए भी उठा है क्योंकि मंडी जिला में अगर हम मंडी विधानसभा की ही बात करें तो यहाँ पर लगातार पंडित सुखराम परिवार का वजूद कायम है और भाजपा की जो राजनीति है वो हमेशा ही परिवारवाद को पूरी तरह से खत्म करने की रही है। और ये कहा जा सकता है या इस बात की चर्चा कहीं ना कहीं अब होने लगी है कि क्या मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर मंडी से भी चुनाव लड़ सकते हैं या फिर नहीं।
क्योंकि लगातार सुखराम परिवार की राजनीति हमेशा उन्हें चुनौती दे रही है। ऐसे में अब जब मुख्यमंत्री के नेतृत्व में अगला चुनाव हिमाचल प्रदेश का होना है, पिछली बार 10 में से 10 सीटों का समर्थन आजाद विधायक सहित भाजपा को मिला था, लेकिन उस समय भाजपा का जो चेहरा जनता के बीच में था वो प्रेम कुमार धूमल का था। लेकिन इस बार समीकरण बदल चुके हैं और मंडी में एक बार फिर से भाजपा 10 में से 10 अगर लेना चाहेगी तो कहीं ना कहीं एक बड़ा राजनीतिक दाव मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के रूप में देखा जा सकता है और इस सीट पर बड़ी राजनीतिक लड़ाई होने की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। ये बात इसीलिए भी मजबूत हो रही है क्योंकि कोई भी चेहरा यहाँ पर भाजपा ने तैयार नहीं किया है जो चुनावी लड़ाई में आगे आएगा। हालांकि इस बात को लेकर अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी है और इसके लिए ना तो अभी मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किसी तरह का संकेत दिया है, ना ही भाजपा की तरफ से कोई संकेत मिला है। लेकिन राजनीतिक गलियारों में इस बात की चर्चा होने लगी है कि मंडी में जिस तरह से भाजपा कमजोर हुई है, उस स्थिति को देखते हुए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को हाईकमान मंडी विधानसभा सीट से भी चुनाव में उतार सकता है, ताकि पार्टी को और अधिक मजबूती मंडी में मिले और एक बार फिर मंडी 10 में से 10 सीटों को जीतकर भाजपा की सरकार बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए।